आगामी विधानसभा चुनावों में भाजपा की स्थिति सबसे ज्यादा चिंताजनक राजस्थान में है। अब तक के सभी चुनावी सर्वे पर नजर दौड़ाएं तो पता चलेगा कि राजस्थान में एक बार फिर सत्ता परिवर्तन का ट्रेंड चालू रहेगा। हालिया सर्वे भी यही बता रहा है कि भाजपा छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में सत्ता बचाने में कामयाब हो जाएगी, पर राजस्थान में थोड़ा मुश्किल है। लेकिन राजस्थान में Congress भले ही जीत के सपने देख रही हो, लेकिन BJP आला कमान ने तय कर रखा है कि पार्टी यहां भी हथियार नहीं डालने वाली है। राज्य में Amit Shah पिछले तीन महीने से संगठन को दुरुस्त करने में लगे हैं। वहीं भाजपा राजस्थान में पार्टी के ट्रंप कार्ड PM Modi की कम से कम एक दर्जन रैलियां कराने की तैयारी में है। BJP को भरोसा है कि चाहे लाख सत्ता विरोधी लहर हो, लेकिन चुनाव में लड़ाई तो जीतने के लिए ही होगी। आइए देखें भाजपा की तैयारियों को। राजस्थान में मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की विकास यात्राएं तो पिछले कई महीनों से चल रही हैं, लेकिन पांच साल की एंटी इनकम्बेंसी को मिटाना राज्य की BJP सरकार के लिए आसान काम नहीं है। इसीलिए पार्टी PM Modi का नाम और मोदी सरकार के काम पर ही भरोसा कर रही है। चुनाव प्रचार जब जोर पकड़ेगा तब पार्टी के स्टार प्रचारक पीएम Narendra Modi मैदान में उतरेंगे। पार्टी ने तय किया है कि PM Modi कम से कम चौदह चुनावी सभाएं करेंगे ताकि हर विधानसभा क्षेत्र तक उनकी गूंज सुनाई दे सके। इसके साथ ही BJP आला कमान राजस्थान में भाजपा के फायर ब्रांड नेता योगी आदित्यनाथ का भी पूरा इस्तेमाल करने का मन बना चुका है, क्योंकि गोरखनाथ मठ से आस्था रखने वाले लोग राजस्थान के हर जिले में रहते हैं। तभी तो पार्टी ने तय किया है कि राजस्थान में योगी आदित्यनाथ की चालीस जनसभाएं कराई जाएंगी। वैसे राजस्थान विधानसभा चुनाव में राम मंदिर मुद्दा जमकर गूंज रहा है। भाजपा के नेता राम मंदिर मुद्दे पर खुलकर बोल रहे हैं, जिससे हिंदू वोट अधिक से अधिक हासिल किए जा सके। राजस्थान को लेकर चिंता भाजपा आलाकमान के मन में शुरू से ही थी। नए अध्यक्ष को लेकर मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे का अड़ना भी भाजपा दिग्गजों को फजीयत में डाल रहा था, लेकिन BJP अध्यक्ष Amit Shah के दिल और दिमाग में यही था कि मोर्चा नहीं संभाला तो हार तो पार्टी को ही मिलेगी और नुकसान सबका होगा। इसीलिए उन्होंने राजस्थान की ताबड़तोड़ दौरे किए, ब्लॉक स्तर से लेकर बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं से मुलाकात की, उनकी शिकायतें सुनी, उनका दर्द बांटा और गाड़ियों में राजस्थान की सड़कों की धूल फांकी। उन्हें भरोसा दिलाया कि पार्टी की जीत में ही उनकी भी जीत है। राजनीतिक पंडित भी मानते हैं कि राजस्थान में भाजपा की रात थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन BJP ने पूरा जोर लगाने की तैयारी कर ली है। वैसे भी इन चुनावों को Mission 2019 का सेमीफाइनल माना जा रहा है, इसलिए भाजपा ने तय किया है चाहे कुछ भी हो जाए यहाँ पर मोदी की जीत होनी चाहिए और उसी के लिए वो पूरी रणनीति बना रहे हैं। और Amit Shah अभी से अभी से क्या, वो पिछले कई महीनों से इस चीज में लगे हुए हैं और मोदी भी इस चीज की प्लानिंग कर चुके हैं कि उन्हें क्या चीजें करनी है और राजस्थान में ज्यादा से ज्यादा वोट कैसे अर्जित करने हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि कहीं ना कहीं फिर से CM Vasundhara Raje ही बन जाएं, लेकिन देखना अभी भी दिलचस्प है और अभी कुछ भी कहना सही नहीं है। यहाँ पर जोरों की टक्कर है Congress और BJP के बीच में, तो देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि यहाँ पर जीत किसकी होगी। तो हम जल्द ही लेकर आएंगे इलेक्शंस की लेटेस्ट अपडेट के साथ, आपके साथ जरूर जुड़ेंगे। Thank you so much, keep watching Todez for more videos. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ प्ले स्टोर पे जरूर जाएं और Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें।